aryan khan को क्रूज ड्रग्स मामले में जमानत मिल गई है बॉम्बे हाई कोर्ट से, लेकिन इस पूरे दौरान जब उनकी गिरफ्तारी रही या जब वो न्यायिक हिरासत में रहे, NCB यानी नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के कामकाज के तरीकों को लेकर काफी विवाद हुआ है और ये कहा गया है कि सेलिब्रिटीज को या बड़े लोगों को फंसाने पर और मीडिया हाइप क्रिएट करने पर ज्यादा जोर है NCB का। हम इसी पर बात करते हैं वरिष्ठ वकील सुप्रीम कोर्ट के KTS Tulsi, जो कि राज्यसभा सांसद भी हैं कांग्रेस से, वो हमारे साथ हैं। तुलसी साहब, आपका तो आपराधिक मामलों का लंबा अनुभव है, सब तरह के केसेस आपने देखे हैं। क्या आपको लगता है कि aryan khan का मामला हो या दूसरे जो फिल्म स्टार्स का मामला पिछले एक डेढ़ साल में रहा है, उसमें NCB की कार्यप्रणाली सही नहीं रही है?
नहीं, सिर्फ जो वेल नोन फेसेस हैं उनके उन, उन, उनको ज़्यादा इनका सहन करना पड़ता है। बिफूनिंग, डिमीनिंग, वो, वो ये बिल्कुल डेमोनाइज करना शुरू कर देते हैं किसी को। अभी चार्जशीट हुई नहीं, इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट नहीं हुई और ऐसा शो किया जाता है media में जैसे कि ये they are the worst criminals. और ये आफ्टर ऑल एनडीपीएस बना किस लिए था? ये बना था बिग कार्टल्स जो world wide beyond the reach of local police काम करते हैं, उनके लिए बन, बना था ये, जो लीड करते हैं ऐसे ट्रैफिकिंग में। तो यहाँ पे आप छोटे छोटे पोजेशन के केसेस पे अगर अपनी सारा एनर्जी लगा देंगे तो you are not fulfilling the mandate. आपका जो, आपको जो कहा गया है वो ये है कि आपने इंटरनेशनल रैकेटियर्स, इंटरनेशनल ट्रैफिकर्स, उनके कार्टल्स, उनके पीछे जाना है, क्योंकि हमारी जनरेशन ख़राब होती है। ऐसा काम करना था तो फिर उसके, उसमें क्या फ़र्क है एक्साइज एंड टैक्सेशन केसेस में? एक्साइज केसेस भी होते हैं, मगर मैं ये समझता हूँ कि लेजिस्लेचर को ये सोचना चाहिए कि किसी के पास पाँच ग्राम है, किसी के पास दो ग्राम है, उनको इस तरह से क्रिमिनलाइज करने की क्या आवश्यकता है? आखिर गुटखा कितना हानिकारक है और गुटखे को आजकल हर रोज़ एडवर्टीजमेंट, सब पे एडवर्टीजमेंट्स आती हैं, बहुत पैसा है उनके पास, उनको उन, उन, उनको किसी कार्य का बंद ही नहीं किया गया, इलीगल भी नहीं उसको करार दिया गया। आ, कितना देश में गुट टबैको चलता है। इतना टबैको कई प्रांत में है कि दस गुना हो गए हैं केसेस जो आ,
कैंसर से कैंसर से मौत की बात कर रहे हैं।
हाँ cancer cancer of throat cancer of lungs मगर उनके उन उनकी ताकत है तो उन, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होगी। यहाँ पे दो ग्राम वाले को भी मगर जहाँ पे रॉ टबैको कंज्यूम होता है और लाखों लोग इस इससे इस भयानक चीज़ से आ, आ, बिल्कुल आ, उसमें हो जाते हैं मगर उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं होती।
तो सर आप, आप ये कहना चाह रहे हैं कि ड्रग्स नारकोटिक्स को लीगली अलाउ कर देना चाहिए जैसे कि टोबैको अलाउ है गुटखा अलाउ है।
नहीं मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो साइकोट्रॉपिक सब्सटेंसेस हैं उनको उन उनका पॉजिटिव रोल भी सोसाइटी में देखना चाहिए। केमिस्ट जो रखता है ड्रग्स ये एच डिग्री एच कैटेगरी जो होती हैं जिनको अप्रूवल मिला है उनके खिलाफ भी कार्रवाई होती है। क्योंकि पुलिस या तो जो फेमस हैं उनके पीछे जाएगी या जो बहुत गरीब हैं उनके पीछे जाएगी क्योंकि कोई पूछने वाला नहीं रहेगा। तो ये ये दुरुपयोग चलता रहेगा जब तक हम इसको बैलेंस नहीं करें। और बाकी जो सब्सटेंस सिगरेट क्या हानिकारक नहीं है? शराब क्या हानिकारक नहीं है?
लेकिन सर इनकी सिगरेट हो या टोबैको हो ये बिल्कुल हानिकारक है लेकिन इनका एक लॉन्ग टर्म बहुत लंबे कंजम्पशन पे इनका असर होता है। लेकिन नारकोटिक्स एक ऐसी चीज़ है जिसको अगर ज़्यादा मात्रा में कोई ले ले तो
नहीं नारकोटिक्स जान भी बचाती है। नारकोटिक्स जब अगर
उस, उसके लिए तो सर अलाउड है ना मतलब दवाओं में तो इस्तेमाल हो ही रहा है वो।
नहीं मगर दवाओं में भी 2007 में सैकड़ों केमिस्ट के खिलाफ कार्रवाई की गई। अब सिरप है उसको आप ज़्यादा कंज्यूम करेंगे तो एडिक्शन हो जाएगी। मगर सिरप दवाई भी है।
तो इन, इनके इस इन, इनके तो दो पहलू हैं, अच्छा भी है बुरा भी है। मगर सिगरेट का अच्छा पहलू कौन, कौन सा है, या शराब का क्या अच्छा पहलू है, या गुटखे का क्या अच्छा पहलू है, या तबैको का क्या है, उसमें तो है ही नहीं।
जैसे आप कह रहे हैं कि ड्रग्स लेने से स्ट्रेस या जो दिमागी तनाव है वो दूर होता है, तो इनको, इन चीज़ों को लेने वाले भी यही कहते हैं।
मैंने ये नहीं कहा था तनाव दूर, दूर होता है, मैंने कहा कि सर्जरी में काम आता है कि आपने सेडिशन कर, करनी है, क्योंकि पहले बहुत पहले की बात है जब दांत निकालना होता था तो उसके लिए भी कोई कोई दवा नहीं थी। अब ये दवा है जिससे आपकी दर्द को कंट्रोल किया जा सकता है, कम किया जा सकता है, इंजेक्शन दे के एक्सट्रैक्शन करते हैं। इन चीज़ों का आ, आप अगर कहें कि ये सब सब के सब साइकोट्रॉपिक सब्सटेंसेस बैन हो जाएंगे तो नहीं समाज चलेगा। मेडिकल साइंस जो है वो बिल्कुल
सर, आप बहुत जिम्मेदार व्यक्ति हैं, वकील भी हैं, वरिष्ठ वकील हैं, राज्यसभा सांसद हैं, इसलिए आप जो बोल रहे हैं उसमें थोड़ी सी स्पष्टता की ज़रूरत है। दवाई के तौर पर इस्तेमाल शायद कानून में उसकी जगह है और ठीक है, कुछ केमिस्ट पे कार्रवाई हुई होगी, उसका आप उदाहरण बता रहे हैं, लेकिन छोटी मात्रा में अगर कोई युवा 22-25 साल का ले रहा है किसी भी वजह से, तो उसको खुलेआम लेने देना चाहिए, कोई नियमन होना चाहिए, कोई कानून होना चाहिए? आप इसको स्पष्ट कीजिए।
सभी एक्सीडेंट केसेस में जब जान बचानी होती है एक्सीडेंट विक्टिम की, तो आपको साइकोट्रॉपिक सब ड्रग देनी पड़ती है उसके पेन को रिलीव करने के लिए।
ये तो एक्सेप्शनल केस हुआ ना सर, जैसे कोई 25 साल का लड़का है या 22 साल का लड़का है, वो लेना चाहता है शौकिया तौर पे, तो उसको उसके लिए भी अलाउ होना चाहिए, आप ये कह रहे हैं?
नहीं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ कि मेडिकल यूज़ जो है वो उसके लिए क्लियरली प्रोविज़न होना चाहिए कि वो तो जुर्म नहीं है, ताकि इन लोगों के ख़िलाफ़ ऐसी कार्रवाई ना की जाए जो बिल्कुल अनजस्टिफाइड है।
फिर ये कैसे तय होगा? डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे होगा कि मैं अगर लेना चाहता हूं तो मुझे डॉक्टर लिख कर दे?
एनडीपीएस में शेड्यूल बना हुआ है, जो ड्रग्स परमिसिबल हैं वो भी लिखी गई हैं, मगर वो लिखे जाने के बावजूद लोगों के ख़िलाफ़ कार्रवाई होती है। यहाँ पे दिल्ली के कई बहुत सारे शहरों में केमिस्ट ने हड़ताल भी की थी, मगर ये पैसा कमाने का भी एक धंधा बन गया है। मैं ये कहता हूँ कि जिस जितने भी अनडिज़ायरेबल तथ्य हैं, जैसे सिगरेट, शराब, तबैको, गुटखा, इन सब के खिलाफ बराबर कार्रवाई होनी चाहिए। और ड्रग्स में भी रेगुलेशन होना चाहिए। ड्रग्स को बैन नहीं किया गया है, रेगुलेट किया गया है। एनडीपीएस रेगुलेटरी मैकेनिज्म है। इनको बनाया गया था कि सारी दुनिया में जो कार्टल्स बने हुए हैं उनके पीछे जाएं और जो एंट्री पॉइंट है वो बंद किया जाए।
चलिए सर, मुख्य सवाल पे वापस आते हैं। क्या आपको भी लगता है, बाकी तमाम बहुत सारे वरिष्ठ वकीलों को और नेताओं को हमने सुना कि aryan khan के मामले में NCB का उद्देश्य कुछ क्राइम को सॉल्व करने की बजाय, उसका हल निकालने की बजाय media हाइप क्रिएट करने पर ज्यादा रहा है, आपको भी ऐसा लगता है?
मेरे को ऐसा लगता है, मगर मेरे को मालूम है कि ये हाइप हमेशा ही करते हैं। हर एक आदमी अपना चेहरा देखना चाहता है टीवी में, तो जैसे मौका मिलता है वो केस चला देते हैं।
तो KTS Tulsi साहब हमें ये बता रहे हैं कि इनका ये मानना है कि aryan khan के मामले में और तमाम जो दूसरे सेलिब्रिटीज पिछले साल डेढ़ साल में गिरफ्तार हुए हैं ड्रग्स रखने या उसको कंज्यूम करने के आरोप में, उन मामलों में narcotics control bureau media hype create करने पर ज्यादा जोर दे रहा था, बजाय कि कोई अपराध हुआ है उसको हल करने पर आ, उसका जोर था। और दूसरी एक अहम बात यह कह रहे हैं कि इनके विचार में सीमित मात्रा में अगर मेडिकल पर्पस से ड्रग्स का इस्तेमाल कोई करता है तो इन बातों को अपराध के दायरे से बाहर करके इसकी अनुमति देनी चाहिए। हालांकि यहां पर इंटरव्यू को अंत करते करते मुझे एक सवाल जरूर सूझ रहा है, तो वो मैं जरूर करना चाहूंगा। तुलसी साहब, आप तो राज्यसभा में सांसद भी हैं और संसद ही कानून बनाती है, तो आप लेजिस्लेचर का हिस्सा हैं, आप क्या इस बारे में खुद कोई कोशिश करेंगे, प्राइवेट मेंबर बिल या ऐसी कोई चीज?
प्राइवेट मेंबर बिल मैंने कई मूव किए हुए हैं, उनको उनकी बारी आएगी तो कभी डिबेट होगी, फिर उसके बाद नहीं तो अपनी एमपीज़ की टर्म ख़त्म हो जाती है और ऐसे जो केसेस होते हैं जिनमें अमेंडमेंट सजेस्ट की गई है या रिपेलिंग रिपील सजेस्ट किया गया है, वो पड़े रहते हैं फिर।
तो ये आप सरकार के विचार के लिए आप ये बात डाल रहे हैं कि उनको सोचना चाहिए जो आप बात कह रहे हैं।
जब तक सरकार साथ ना हो कोई भी बिल कानून नहीं बनता है।
तो तुलसी साहब ने ये अहम बात भी कही कि जो नारकोटिक सब्सटेंस हैं उनका सीमित मात्रा में मेडिकल पर्पस से अगर कंजम्पशन होना है तो वो भी अनुमति के दायरे में होना चाहिए। हालांकि ये अपनी तरफ से कोई बिल संसद में नहीं लाएंगे, इनका ये मानना है कि सरकार को इस पर विचार करना चाहिए और इस बारे में भी कार्रवाई करनी चाहिए। Nipun Sehgal, ABP news, Delhi.
ABP NEWS आपको रखे आगे।